तो बहुत सारे लोग आज के डेट में Casify Supercell के उपर एकाउंट इसलिए बनाना चाहा रहा है क्योंकि Supercell के उपर आपको हर एक फोन का प्राइज बहुत कम देखने को मिलता है हाँ थोड़ा बहुत उसमें दिक्कत हो सकता है, बेटरी इन सर्विस हो सकता है किसी का फेस आईडी नहीं काम कर सकता है तो छोटे मोटे अगर आप प्राब्लम को कम्प्रमाइज कर लेते हो तो Casify Supercell पे आपको बहुत सस्ते में iPhone मिल जाएगा जैसे कि अभी आप लोग स्क्रीन पे देख सेकतो iPhone 11, 128 GB आपको मिल सकता है Supercell के उपर 13,910 रुपीज में अगर हम लोग iPhone 12 Mini 4, 128 GB की बात करे सेम वह में अगर हम लोग iPhone 12, 4, 64 GB की बात करे तो ये मिल जाएगा आपको 13,500 रुपई में वही पे अगर हम लोग iPhone 13 की बात करे, 4, 128 GB Grade E वाला phone तो 19,430 रुपे में मिल जाएगा iPhone 13 Pro की अगर हम लोग बात करे तो 28,220 रुपे में आपको देखने को मिल जाएगा तो definitely Casify Supercell के उपर आपको बहुत सस्ते price पे iPhone देखने को मिलता है Android phone भी देखने को मिलता है Laptop भी देखने को मिलता है लेकिन बहुत सारे दोस्तों का मेरे पास comment आ चुका है कि बोलो business को verify नहीं कर पा रहा है क्योंकि Supercell में account बनाने के लिए आपके पास एक business proof होना चाहिए तो आज भी इस वीडियो में मैं आप लोगों को complete idea दूँगा किस तरह से आप business proof बना सकते हो और किस तरह से आप account को verify कर लोगे Supercell का जो account होता है उसका कोई website नहीं है अगर आपको order करना है तो आपको या तो play store या तो app store से इसका application को download करना पड़ेगा और application का नाम है Supercell जैसे ही आप application को download कर लोगे उसके बाद आपको अपना phone number और email address देके verify कर लेना है तो ज्यादा तरह लोगों के पास जो account है उसमें आप लोगों को price नहीं show करता है इस तरह से आपको xxx price आता है जैसे हर कोई phone का अगर आप लोग price देखोगे तो आपको price so ही नहीं करेगा ये वाला जो मेरा account है इसको मैं completely verify कर लिया हूँ business proof से तब जाके आप लोग देख सेकतो सारे के सारे phone का यहाँ पर price भी show कर रहा है और आप order भी कर पाओगे तो अभी जैसे ही आप लोग my account section में जाओगे यहाँ पर आपको manage kyc documents देना पड़ेगा और ये सारे documents को आपको upload करना पड़ेगा जैसे आप upload कर दोगे लगभग 24 hour के अंदर आपका account verify हो जाएगा लेकिन आपको यहाँ पर valid proof देना पड़ेगा जैसे कि क्या-क्या documents देना पड़ेगा उसके बारे में बात करते हैं कहां से बहुत सारा document बना सकतो free of cost में उसके बारे में भी मैं आप लोगों का idea दूँगा तो सबसे पहले आता है business proof जो कि आपको बनाना है second ID proof आपके पास definitely होगा ID proof में आप आधार, voter, driving license, passport कुछ भी डाल सकते हैं pen card आपके पास होना चाहिए pen card definitely आप सब के पास होगा जहां पर problem होता है वो है business proof business proof के लिए आपको या तो GST चाहिए या तो trader license चाहिए या तो S&E certificate चाहिए और सबसे जो simple way में आपका बन सकता है वो है उजदोग अधार ये उजदोग अधार वाला जो option है इसको अगर आप tick करोगे और अगर इसको आप बनाने जाओगे तो आप free or cost में इसको बना सकते हो इसके लिए कोई भी verification नहीं चाहिए एक website का link में आप लोगों को description में डाल दे रहा हूँ उस website को visit करके आप आराम से उदोग अधार बना सकते हैं और जैसे ही आप बनाओगे इसमें time भी नहीं लगता है जैसे ही आप application को complete कर दोगे submit कर दोगे आपको तुरंद यहाँ पे उदोग अधार का certificate मिल जाएगा और जैसे ही आपका उदोग अधार का certificate मिल जाएगा उसके बाद यहाँ पे आके आपको आपका business proof में उदोग अधार डाल देना है ID proof में आप कुछ भी डाल सकतो pen card बगे रहे यहाँ पे आपको डाल देना है और उसके बाद आपको verify के लिए डाल देना है लगबग 24 hour के अंदर आपका account verify हो जाएगा और उसके बाद आप बहुत ही सस्ते price पे Casify Super Sale के उपर order कर सकते हैं लेकिन Casify Super Sale से order करने से पहले आप लोगों को एक trick पता होना चाहिए जिस trick का अगर आप use नहीं करोगे तो आपको अच्छा product देखने को नहीं मिलेगा उस case में आपको हमेशा ही defective product देखने को मिलेगा तो जो भी आप product order करोगे सबसे पहले उस product को आपको खोल लेना है जैसे कि for example मुझे यहाँ पे iPhone XR order करना है तो मैं इसको click करूँगा यहाँ पे आपका price हो कर जाएगा आपको यहाँ पे नीचे आना है और उस product का जो QC report है quality certificate है उसको आपको चेक करना है और quality certificate में अगर सारा कुछ सही है अगर आपको पसंद आ रहा है तब order करे अगर आप super sale के उपर order करोगे तो बहुत बार आपको defective product भी देखने को मिलता है तो यहाँ पे मैं एक बार QC report चेक करता हूँ जैसे ही यहाँ पे आप लोग देख सेकतो यहाँ पे cross दिया हुआ है battery in service है phone का नीचे अगर आ जाएंगे तो screen copy होगा इसका charger available नहीं है box available नहीं है physical condition की अगर बात करे तो यहाँ पे आप लोग देख सेकतो minor paint peel होके रखा है और यहाँ पे glass panel जो है बोट damage है इतना कुछ अगर आप compromise करोगे तब जाके आपको iPhone XR 10,530 रुपए में मिलेगा तो इतना तो आप compromise नहीं करोगे उससे better option होगा कि आप grade को change कर लोगे जैसे कि यहाँ पे मैं grade को select करके रखाऊं C plus अगर आप grade को यहाँ पे B तक लेके आ जाओगे तो उस case में आपको अच्छा product देखने को मिल जाएगा फिर से आपको QC report चेक करना है और QC report में अगर आपको सारा कुछ सही देखने को मिलता है तब जाके order करना और ध्यान रखना जो भी product आएगा उसमें आपको कोई भी warranty देखने को नहीं मिलेगा 48 hour के अंदर अगर आपका product में कोई भी दिक्कत आता है कोई भी अगर problem आता है तब return होगा other cases में यहाँ पे super sale के उपर कोई भी warranty नहीं है और कुछ भी आपको return देखने को नहीं मिलेगा after 48 hour तो I hope आप लोग समझ चुके हो बाकि अगर आप लोगों को कुछ भी doubt है इसके regarding तो आप लोग comment में पूछ लेना मैं हर एक को reply करूँगा तो यह था complete video हम मिलेंगे आपसे next video में तब तक के लिए take care बाइब और क्या है